Hello friends, welcome back to pretty corner. और आज की इस वीडियो में हम लोग करेंगे राधा अष्टमी की पूजा। तो आप चाहें तो राधा जी की आपके पास कोई प्रतिमा हो तो उनको रख के आप पूजा कर सकते हैं, नहीं तो आप मेरी तरह इस तरह फोटो अगर आपके पास है तो आप वो भी रख लीजिएगा। तो इस तरीके से मैंने राधा जी और कृष्ण जी की फोटो ले ली है। और जब भी आप राधा जी की पूजा करें तो कृष्ण जी जरूर होने चाहिए, चाहे फिर वो बाल गोपाल हो चाहे बड़ा स्वरूप हो, क्योंकि बिना कृष्ण जी के राधा रानी की कोई भी पूजा संपूर्ण नहीं होती है। और जैसा कि आपको पता है, राधा कृष्ण के बिना और कृष्ण राधा के बिना अधूरे हैं। तो आप राधा अष्टमी पे कृष्ण भगवान जी का, चाहे लड्डू गोपाल जी हो चाहे बड़ी मूर्ति हो, स्वरूप जरूर रखें। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने दोनों स्वरूप रख लिए हैं, राधा कृष्ण की फोटो भी ले ली है और लड्डू गोपाल जी को भी सुंदर सा सजा के तैयार कर लिया है और बिठा लिया है। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा चावलों का आसन देते हुए हमारे गणपति भगवान को विराजमान कर लेंगे। और इसके बाद हम यहाँ पर जो है चावलों से अष्टदल कमल बनाएंगे ताकि उसके ऊपर हम अपना कलश स्थापित कर सकें। और आपको जो है अष्टदल कमल जरूर बनाना चाहिए, राधा अष्टमी वाले दिन बहुत शुभ रहता है। और माँ लक्ष्मी का स्वरूप होती हैं राधा रानी और कृष्ण भगवान जो है भगवान विष्णु का स्वरूप हैं। तो इस दिन जो है राधा अष्टमी वाले दिन व्रत भी किया जाता है। व्रत कैसे करना है उसकी भी मैं आपको जानकारी दे दूंगी। तो देखिए, सबसे पहले हमें यहाँ पे ये कलश रखना होता है और कलश के अंदर मैंने आपको कई बार अपनी वीडियोस में बताया है क्या क्या डालना है। हल्दी डालनी है, सुपारी, सिक्का और ये पांच पल्लव डाल लगा लेने हैं हमें। अगर आपके पास युगल सरकार की छोटी छोटी प्रतिमाएं हैं या फिर लड्डू गोपाल और राधा रानी की छोटी छोटी प्रतिमाएं हैं तो आप उन्हें इस कलश के ऊपर स्थान दे दीजिएगा इस चावल की कटोरी में। और आज के दिन जो है लड्डू गोपाल को और राधा रानी को पंचामृत से स्नान करवाना चाहिए, उन्हें नए नए वस्त्र और गहने आभूषण वगैरह पहनाने चाहिए। लेकिन मैंने यहाँ पे जो है फोटो रखी है तो मैं इसे गंगा जल छिड़क के इस तरीके से शुद्ध कर लूंगी, चौकी पे गंगा जल छिड़क लूंगी। और क्योंकि मेरे पास जो है युगल सरकार भी नहीं है और राधा रानी की कोई छोटी सी प्रतिमा नहीं है तो मैं यहाँ पर जो है दीपक रख रही हूँ अपने कलश के ऊपर। और इसके बाद हम स्वास्तिक बना लेंगे अपने कलश पर। और अब हमने यहाँ चंदन से गणपति भगवान को तिलक कर लिया है सबसे पहले। फिर जो हमने छोटे से लड्डू गोपाल जी का स्वरूप रखा है उनको कर लिया है और कृष्ण भगवान जी को भी कर लिया है। उसके बाद हम रोली से तिलक करेंगे हमारे गणपति भगवान को और राधा रानी को। और इसके बाद हम चावल भी लगा देंगे। और जैसा कि कहा जाता है कि जो राधा रानी थी वो भगवान श्री कृष्ण से साढ़े ग्यारह महीने बड़ी थी। और जो कृष्ण जी का जन्म हुआ था वो कृष्ण जी का जन्म हुआ था भाद्रपद की कृष्ण पक्ष की अष्टमी को और राधा रानी का उसके ठीक पंद्रह दिन बाद हुआ था। वैसे वो उनसे साढ़े ग्यारह महीने बड़ी थी। और ऐसा कहा जाता है कि जब राधा रानी का जन्म हुआ था उसके बाद भी उन्होंने आंखें नहीं खोली थी जब तक भगवान श्री कृष्ण का जन्म नहीं हो गया था। और कई कई लोग इसे पांच साल भी बताते हैं और कई लोग साढ़े ग्यारह महीने भी बताते हैं।
और इनका भी जो है जन्म उसी तरह से धूमधाम से मनाना चाहिए जैसे कि हम जन्माष्टमी मनाते हैं। और ये देखिए अब मैंने यहाँ पे चुन्नी उड़ा दी है इस तरीके से प्रतिमा को, और हमने अपने गणपति महाराज के आगे इस तरीके से ध्रुवा घास रख दी है और कुछ फूल भी रख दिए हैं। और ऐसा भी कहा जाता है कि जिन लोगों ने जन्माष्टमी का व्रत किया है उसका पूर्ण फल उन्हें तभी मिलता है जब वो राधा अष्टमी का भी व्रत करते हैं। और अब ये देखिए मैं यहाँ पर चंदन लगा रही हूँ। तो इस तरीके से आप भी अपनी प्रतिमाओं को, अपनी फोटो को, तस्वीर को, सबको चंदन ज़रूर लगाइएगा। और जब हम राधा रानी का जो है पूजन करते हैं तो भगवान श्री कृष्ण बहुत प्रसन्न होते हैं। और इसी तरीके से जब हम भगवान श्री कृष्ण का पूजन करते हैं तो राधा रानी भी बहुत प्रसन्न होती हैं। और अब हमने यहाँ पे वस्त्र रूपी कलावा चढ़ा दिया है इनको, और इसी प्रकार से हम गणपति भगवान को, लड्डू गोपाल को वस्त्र रूपी कलावा अर्पण कर देंगे। और ऐसा भी कहा जाता है कि अगर आपको लड्डू गोपाल को, श्री कृष्ण को खुश करना है तो आपको राधा रानी की पूजन अवश्य करना चाहिए, क्योंकि राधा रानी का पूजन होने से भगवान श्री कृष्ण लड्डू गोपाल बहुत प्रसन्न होते हैं, क्योंकि वो उनकी जो है मन में बसती हैं और जब जिसके मन की इच्छा पूरी की जाती है तो वो आपकी इच्छा को पूरी करते हैं। और राधा अष्टमी का अगर आप व्रत करते हैं तो बहुत ही ज़्यादा शुभ रहता है, धन धान्य की कभी कमी नहीं होती है। और राधा रानी को इस दिन सुहाग का सामान ज़रूर चढ़ाना चाहिए, चूड़ी, मेहंदी, काजल वगैरह ज़रूर चढ़ाएं। तो हम राधा रानी को इधर थोड़ा सा सामान भी चढ़ा रहे हैं सुहाग का। और राधा रानी को आप तिलक ज़रूर करिएगा, लेकिन उनकी मांग मत भरिएगा, राधा रानी की मांग नहीं भरते हैं पूजा करते हैं तब। और ये देखिए आप जो भोग लगाएंगे उसमें आप आज के दिन अरबी की सब्जी, खीर, पूरी, रायता ज़रूर बनाएं। अरबी की सब्जी तो विशेषकर ज़रूर बनाएं, दही की अरबी जो कि राधा रानी को बेहद पसंद है और उसी का उनको भोग लगता है। और यहाँ पर मैंने थोड़ी सी मिठाई भी रख ली है और यहाँ पर ये मैंने थोड़ा सा जल भी रख लिया है। और इन सब चीज़ में आप तुलसा दल ज़रूर डालें, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण बिना तुलसा दल के भोग को जो है नहीं ग्रहण करते हैं। और अब यहाँ पे मैंने थोड़ी सी दक्षिणा रख दी है। और अब थोड़ा थोड़ा सा इस तरीके से सब कुछ लेते हुए हम भगवान लड्डू गोपाल जी का पहले मुंह झूठा करवा देंगे और फिर राधा रानी का भी इस तरीके से भोग लगा देंगे। और आप ये जितनी भी मिठाइयाँ वगैरह हों उनसे भी भगवान का, राधा रानी का भोग लगा दीजिएगा। और हो सके तो भगवान लड्डू गोपाल को आप तुलसी मंजरी जरूर चढ़ाइएगा। तुलसी मंजरी भगवान को बहुत ज़्यादा प्रिय है तो उनके चरणों में रखिएगा। और उसके बाद हम कपूर आरती कर लेंगे। तो इस तरीके से पहले लड्डू गोपाल की, राधा रानी की, कृष्ण जी की, गणपति महाराज की, अपने कलश की, सब चीज़ों की आप आरती कर लीजिएगा। ऐसा कहा जाता है जैसे जो हमारे लड्डू गोपाल हैं वो जन्माष्टमी वाले दिन रात को 12 बजे पैदा हुए थे, ऐसे ही जो राधा जी हैं वो दोपहर के 12 बजे पैदा हुई थी। तो उनका जो पूजन किया जाता है वो दोपहर के 12 बजे के बाद ही किया जाता है। और जैसे जन्माष्टमी को श्री कृष्ण के प्रकट्य दिवस के रूप में मनाया जाता है, वैसे ही राधा अष्टमी को राधा जी के प्रकट्य रूप के दिवस में मनाया जाता है। और इस दिन आप राधा स्तुति कर सकते हैं, राधा रानी की जो है भजन सुन सकते हैं, कान्हा जी के भजन सुने। और इसी तरह से धूमधाम से जैसे आपने कृष्ण जन्माष्टमी का पर्व मनाया, ऐसे ही आप राधा अष्टमी का पर्व भी मना सकते हैं।
और राधा अष्टमी का व्रत कैसे करना है उसकी भी जानकारी आपको आगे वीडियो में मिल जाएगी, तो वीडियो ज़रूर देखिएगा। और आपको मेरी वीडियोस कैसी लग रही हैं प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। और अगर अच्छी लग रही हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी ना भूलिएगा pretty corner को। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।